अपने बाथरूम में Toilet Seat लगाने से पहले ये वीडियो अगर आप देख लोगे तो आपके पैसे भी बचेंगे, अच्छी Toilet Seat लगेगी और फ्यूचर में कोई मेंटेनेंस करने की ज़रूरत नहीं है और जितना इन्वेस्ट करोगे उससे अच्छी चीज़ आपको मिलने वाली है। तो 10 से 12 चीज़ें मैं बताऊंगा, ये चेक कर लेना कभी भी Toilet Seat लेने जाओगे तो। onepiece toilet seat लेने जा रहे हैं क्योंकि जो वॉल माउंटेड होती है मेरे ख्याल में मेरे लिए वो अच्छी नहीं है, उस पर मैंने वीडियो बना चुका हूं कि वॉल माउंटेड लेनी है या onepiece लेनी है, वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वो वीडियो देख लेना। आज मैं onepiece का आपको बताऊंगा कि onepiece अगर लेने जाते हो बाथरूम भी बहुत अच्छा दिखता है, बहुत वेराइटी आपको मिलती है और एक लग्जरी लुक भी उसमें मिल जाती है अगर onepiece सीट आप लगाते हो। तो सबसे पहली चीज आपको क्या करनी है, जब भी onepiece toilet seat लगानी है आपको, जो प्लम्बर पॉइंट रखता है जहां से हमारा वेस्ट बाहर जाने वाला है, जहां हमारी सीट लगने वाली है, वहां वो गलती कर देता है। आप पहले सीट नहीं लाते हो, वो पॉइंट रख देता है दीवार से 4 इंच दूर या 9 इंच दूर या 12 इंच दूर, क्योंकि उसको आइडिया नहीं होता है और वो पॉइंट आगे पीछे रख देता है। उससे होता क्या है, जब आप सीट ले आते हो वो पीछे जो जगह बचती है जहाँ बिल्कुल सीट पीछे हो रही होती है और पॉइंट नहीं रखा होता है, तो फिर आपको सीट वापस करवानी पड़ेगी, दूसरी लानी पड़ेगी या पीछे की जगह वेस्ट हो जाती है। तो हमेशा पहले सीट अपनी ले आनी है, उसके बाद प्लम्बर वहां पॉइंट रखेगा तो अच्छे से सीट लगेगी, नहीं तो दिक्कत आएगी। ये पहली चीज है। दूसरी चीज आपको क्या करनी है, जब भी सीट लेनी है फ्लशिंग, फ्लशिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, फ्लशिंग चेक कर लेना क्योंकि न्यू टेक्नोलॉजी आई है तो अभी नई चीजें लगानी है आपको। तो एक आती है फ्लशिंग, नॉर्मल फ्लशिंग, एक आती है थ्री डी या फोर डी फ्लशिंग। अब इनमें क्या डिफरेंस है, नॉर्मल फ्लशिंग सिंपल हो गया, फ्लश किया पानी गया, आवाज भी उतनी आई, सब दिक्कतें हैं। लेकिन जो आपको इस समय फ्लश लेना है वो लेना है फोर डी फ्लश, जहां जिसको साइफोनिक फ्लशिंग भी बोला जाता है, फोर डी फ्लश बोलो। फोर डी फ्लश क्या हो गया, देखो ऐसा फ्लश होता है जिसमें बिल्कुल भी आ, मतलब रिमलेस होता है वो रिम, अभी पहले समझ लो रिमलेस क्या है। रिमलेस हो गया कुछ ऐसा बना होगा जिसमें एक दोनों तरफ एक पॉइंट होता है और पानी डायरेक्ट आता है, साउंड भी नहीं होती और इसमें फ्लश पूरा प्रॉपर तरीके से होता है, हार्ड से हार्ड वेस्ट आपका निकल जाता है। लेकिन जो रेगुलर होती है उसमें ऐसे ऐसे पॉइंट पॉइंट से होते हैं, उसमें क्या होता है हाइजीन नहीं होता, उसमें कीटाणु वगैरह ये सब चीज़ें जर्म्स वगैरह रह जाती हैं, तो वो दिक्कत आती है साफ करने में और जर्म फ्री नहीं होती वो। लेकिन आपको हमेशा क्या लेनी है, फोर डी फ्लश लेनी है और रिमलेस लेनी है। अभी फोर डी फ्लश में क्या होगा, जो फ्लश होगा अच्छे से फ्लश होगा, जिसमें आप देखो अंदर से कुछ ऐसी सीट आपकी दिखेगी वो फोर डी फ्लश है और रिमलेस है, और जो नॉर्मल रेगुलर आती है उसमें ये पॉइंट पॉइंट से होंगे और उसमें साउंड भी रहती है। तो साउंड इस समय अच्छी नहीं लगती है। देखो जब फ्लश करोगे तो इसमें इतनी ज़्यादा साउंड नहीं होती है, एक साइफोनिक फ्लश होता है और वेस्ट आपका बाहर चला जाता है। ये चीज़ दे देना। और जब भी आपको सीट लेनी है हमेशा ब्रांडेड के साथ जाना। एक दो हज़ार के चक्कर में आप क्या करते हो, लोकल कंपनी के ले लेते हो, उसमें होता क्या है, उनकी ना सर्विस होती है, एक बार आपने सीट लगा दी तो अगर बाई चांस वो काम नहीं कर रही है, दिक्कत आ रही है, तो आपको वो सीट पूरी उखाड़ के वापस लेनी पड़ेगी कहाँ, दुकान पे, वो फिर उसकी रिप्लेसमेंट दे देगा अगर दे, होती होगी रिप्लेसमेंट। लेकिन अगर आप ब्रांडेड लेते हो, वो ऑन साइट आके रिपेयर करते हैं और वारंटी के साथ बहुत अच्छी, मतलब ये मेंटेनेंस भी अच्छी रहती है उसकी और कोई दिक्कत नहीं, वारंटी भी रहती है। तो ब्रांड सस्ते में भी है, आप सोमानी का ले लो, सेरा का ले लो, एक अच्छे प्राइस में आपको सीट मिल जाएंगी। अगर बजट अच्छा है तो आप पैरी बियर चले जाओ, हिंद बियर, जैगुआर, जॉनसन, तो ये थोड़ी कॉस्टली आती हैं। तो मेरे ख्याल में आपको हमेशा जो सीट लेनी है वो ब्रांडेड लेनी है। अगली चीज़ है सीट का कवर, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सीट का कवर आपको हमेशा कौन सा लेना है, हाइड्रोलिक ड्यूरोप्लास्ट। हाइड्रोलिक भी होना चाहिए और ड्यूरोप्लास्ट सीट कवर लोगे तो उसमें होता क्या है, लेकिन देखो ड्यूरोप्लास्ट जो होता है बिल्कुल स्लिम सा और इजी टू क्लीन होगा, मतलब उस पर एक लेयर चढ़ाई होती है कि उस पर इतने ज़्यादा स्टेन नहीं रहेंगे और इजीली आप उसको खोल सकते हो। सीट को कोई भी खोल सकता है, दो बटन होते हैं, दबाए, खोले, साफ की, फिर लगा दिए। तो ड्यूरोप्लास्ट का ये होता है कि हाइड्रोलिक धीरे से बंद होगी, अपने आप धीरे धीरे वो बंद होगी ना उसकी साउंड होगी, तो वो एक देखने में भी अच्छी लगती है और वर्क भी अच्छी करती है। अगली चीज़ होती है जो हम जेट और हेल्थ पॉकेट लगाते हैं, तो आपको मेरे ख्याल में दोनों चीज़ें रखनी चाहिए सीट के साथ। आपको जेट भी लगाना है, क्योंकि सीट वो पूछते हैं जेट चाहिए नहीं चाहिए, तो जेट आपको लेना है साथ में और साथ में हेल्थ पॉकेट, ज़्यादा खर्चा नहीं होता है। मतलब एक तो देखो उसमें क्या होगा, जेट में बोला जाता है जो रिसर्च वगैरह हुई है तो कि जर्म्स वगैरह रह जाते हैं, तो आपको जेट या यूज नहीं करना चाहिए। लेकिन कुछ लोग जेट यूज़ करते हैं, तो जेट रखिए, हेल्थ पॉकेट ले लीजिए, वो भी अच्छी चीज़ है। ये चीज़ होगी। फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है जब हम onepiece खरीदते हैं, वो होता है साइज, साइज डिज़ाइन। तो देखो आपको स्क्वेयर शेप में भी आजकल मिल जाएगी, आपको राउंड में मिल जाएगी, ओवल इलोंगेटेड आती है, मतलब ओवल राउंड स्क्वेयर तीनों अपनी अपनी जगह अच्छी हैं। देखो जो स्क्वेयर और रेक्टेंगल शेप आती थी वो पहले बहुत चलती थी क्योंकि इजी टू फिट होती थी, उसके मतलब कवर्स भी आपको इजीली मिल जाते, तो इजी अच्छी थी वो। लेकिन उसमें जो लग्जरी लुक वो कम हो जाता है एज कंपेयर टू राउंड और ओवल। राउंड और ओवल देखने में बहुत अच्छी लगती है, लेकिन सिटिंग में थोड़ी अनकम्फर्ट अनकंफर्टेबल होती है। इतनी ज़्यादा अनकंफर्टेबल नहीं होती है, लेकिन थोड़ी बहुत कम होती है as compare to square to rectangular. Square और रेक्टेंगुलर जो शेप होती है वो जगह थोड़ी ज़्यादा लेती है, मतलब उसमें जगह हमें थोड़ी ज़्यादा चाहिए, लेकिन जो ओवल और राउंड आता है उसमें जगह हमें कम चाहिए। तो मैं कहूँगा राउंड में लो, एक तो अच्छी भी दिखती है, आजकल कंफर्टेबल भी है, कोई दिक्कत नहीं उसमें बैठने में आती है, और अच्छी बहुत सुंदर वो दिखती है और जगह भी कम लेती है। अगली चीज़ होती है, देखो उसका साइज हमें लेना पड़ता है। स्टैंडर्ड, एक स्टैंडर्ड आता है, एक कंफर्ट कंफर्ट आता है। स्टैंडर्ड में क्या हो गया, हाइट बोल रहा हूँ मैं, बैठने में आपके घर में कोई बच्चा है या आप बैठते हो तो जितनी ज़्यादा नीचे सीट रहेगी उतना ज़्यादा कंफर्टेबल वो रहती है मेरे ख्याल में। तो पंद्रह इंच से और सत्रह इंच के बीच की होती है, वो आपको स्टैंडर्ड में ले लेनी है। उसकी स्टैंडर्ड हाइट जो होती है पंद्रह से सत्रह इंच, उसमें चले जाओ। अगर आपको कंफर्टेबल चाहिए तो सत्रह से बीस के बीच बहुत आती हैं, आप उसकी हाइट जितनी ज़्यादा बढ़ाना चाहते हो उतनी बढ़ा सकते हो। तो सीट की हाइट भी देख के लेना।
नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वाटर कंजप्शन। वाटर अगर मतलब कम लगेगी, लगाएगी सीट और अच्छे से फ्लश होगा तो वो अच्छा ही है। तो आजकल काफ़ी सीट्स ऐसी आ गई हैं जिसमें वाटर सेविंग का फीचर्स है। वाटर सेविंग का फीचर क्या, पहले जो फ्लश किया जाता था मतलब पाँच छः से साढ़े छः लीटर पानी एक फ्लश में यूज़ होता ही होता था। अगर कोई दस बार बाथरूम गया, दस से बीस बार तो यूज़ कर रहा है ये घर में, तो आपका बहुत पानी लग जाता था, मतलब सौ सौ लीटर, डेढ़ सौ लीटर पानी फ्लशिंग में जा रहा था। तो उसमें क्या हुआ, वाटर कंजप्शन कम करने के लिए आजकल काफ़ी फ्लश आ गई हैं जो चार से साढ़े चार लीटर पानी ले रही है, मतलब डेढ़ लीटर पानी कम हो गया। तो वो सीट्स के साथ आपको जाना चाहिए जिसमें पानी कम लगता है। और इसमें ही फ्लश सिस्टम आ जाता है। फ्लश सिस्टम क्या हो गया, ड्यूल फ्लश सिस्टम आ गया आजकल। ड्यूल फ्लश सिस्टम क्या करेगा, एक होता है कि आप थोड़ा मतलब toilet के लिए जा रहे हो तो जो बड़ा सा रहता है फ्लश उसको दबाओगे तो तीन से साढ़े तीन लीटर पानी निकलता है, थोड़ा सा फ्लश हो गया। अगर आपको ज़्यादा फ्लश चाहिए तो अब जो छोटा पॉइंट रहता है उसको दबा दो, चार से पाँच लीटर वो पानी लेगा, मतलब ड्यूल फ्लश सिस्टम हो गया, थोड़ा भी कर सकते हो ज़्यादा भी कर सकते हो। तो आपको ये चीज़ भी दे, लेके देनी है कि जो फ्लश सिस्टम होगा, ड्यूल फ्लश सिस्टम लेना, वाटर सेविंग वाला लेना, और साथ ही साथ जो फ्लशिंग आपको लेनी है वो फोर डी फ्लश लेना है और ब्रांड के साथ जाना है और डिस्टेंस प्लम्बर को पहले बता देना है। बाकी कलर आपकी चॉइस पे डिपेंड है कि आप कौन सा सीट का कलर चाहते हो। मोस्टली वाइट और सेरेमिक चलता है तो आप ऑफ वाइट या वाइट कर सकते हो, ब्लैक में भी जा सकते हो, ब्राउन में जा सकते हो, काफ़ी कलर ऑप्शन मिलते हैं आपको अपनी टाइल के हिसाब से, अपने बाथरूम के हिसाब से उसको डिज़ाइन कर सकते हो। मेरे ख्याल में आपको टिप्स मिल गई होंगी कि जब भी आपको onepiece सीट लेनी है तो क्या-क्या चीज़ें ध्यान देनी है। तो ये हो गया। अभी जिसको वीडियो देखनी है कि वॉल माउंटेड लगानी चाहिए या onepiece लगानी चाहिए, उसकी मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल चुका हूँ, उस पर क्लिक करना, वो देख लेना, उसमें से दोनों में से आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अभी मैं लेता हूँ अलविदा, ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और बेल आइकन दबा के रखना। बाकी कोई डाउट होता है कमेंट करो, मैं रिप्लाई तुरंत दे दूंगा।